जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप सभी makar rashi वालों के लिए एक स्पेशल एपिसोड लेकर के आया हूँ, जिससे कि आप बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होंगे। ये एपिसोड बहुत ही शानदार है और ये एपिसोड है देवगुरु बृहस्पति के नक्षत्र परिवर्तन से संबंधित एपिसोड, और इस एपिसोड को आपको देखना है, क्योंकि देखेंगे तभी समझ में आएगा पूरा का पूरा, वरना अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। तो आप इस वीडियो में बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। देखिए मित्रों, गृहस्थ जीवन की का जो सुख संपदा है, अर्थात धन, धन के कारक माने गए हैं देवगुरु बृहस्पति। ज्ञान के कारक माने गए हैं देवगुरु बृहस्पति। पुत्र संतान के कारक माने गए हैं देवगुरु बृहस्पति। और बृहस्पति जिसकी कुंडली में अच्छे होते हैं, उस व्यक्ति को धन, ज्ञान, संपदा और एक सुयोग्य संतान जरूर प्राप्त होती है। अब अगर देवगुरु बृहस्पति पर किसी पाप ग्रह की दृष्टि पड़ जाए या देवगुरु बृहस्पति राहु या शनि के साथ बैठ जाए तो वहाँ पर बात अलग हो गई, वहाँ पर तो परिणाम में, में निश्चित तौर पर बदलाव आ जाएगा। लेकिन देवगुरु बृहस्पति अगर शुभ स्थिति में होते हैं तो फिर वे बहुत ही शानदार परिणाम देते हैं और अपनी महादशा में उस जातक का कल्याण कर देते हैं। अब अभी तक जो है कि अभी तक जो है कि क्या चल रहा था पिछले लगभग एक वर्षों से, जब देवगुरु बृहस्पति चतुर्थ भाव में आए आपके मेष राशि में, अर्थात तो कुछ दिन तो अकेले रहे, फिर राहु के साथ उनका संबंध बन गया, जिससे गुरु चांडाल दोष बन गया। गुरु चांडाल दोष ने आपको हर कुएं का पानी जो है कि पिलवा दिया, हर प्रकार का दुख, हर प्रकार की आपत्ति आपको दिखा दी, कोर्ट कचहरी के चक्कर लगवा दिए, धोखा दिलवाया, संतान से भी धोखा दिलवाया, पति पत्नी से भी धोखा दिलवाया।
स्वास्थ्य भी खराब हुआ। और फिर उसके बाद जैसे ही आ, ये ये गुरु चांडाल दोष हटा, वैसे ही गुरु वक्री हो गए। वक्री गुरु होने के कारण से और समस्याएँ बढ़ी। आपको ध्यान होगा उसी गुरु वक्री काल में मेरा भी एक्सीडेंट हुआ था, तो गुरु वक्री काल में भी समस्या हुई। अब गुरु बिल्कुल न्यूट्रल चल रहे हैं, मतलब अपनी सामान्य गति से से जो है कि चल रहे हैं। लेकिन अब उन्होंने, अभी तक वो नक्षत्र केतु के नक्षत्र में थे, अश्विनी नक्षत्र में, लेकिन अब वो नक्षत्र अपना अपना बदलने जा रहे हैं। भरणी नक्षत्र में बृहस्पति देव अब जा रहे हैं और इसमें रहेंगे वे सत्रह अप्रैल तक, तीन फरवरी से सत्रह अप्रैल तक। ये नोट कर लीजिए, तीन फरवरी से सत्रह अप्रैल तक देवगुरु बृहस्पति इसी नक्षत्र में रहेंगे। अब भरणी नक्षत्र होता क्या है मित्रों? भरणी नक्षत्र होता है शुक्र का नक्षत्र और भरणी का मतलब होता है भरण पोषण करने वाला। तो आइए जानते हैं इस नक्षत्र परिवर्तन से आपको क्या मिलने जा रहा है। तो आपके चतुर्थ भाव में ये नक्षत्र परिवर्तन होने जा रहा है, जो कि जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी और माता का भाव होता है। तो क्या क्या परिणाम मिलेगा? आपके कष्टों में कमी आएगी। पिछले कुछ समयों से आप जो कष्ट झेल रहे थे उसमें कमी आएगी। संतान से सुखों में वृद्धि होगी, संतान से सुख प्राप्त होगा। मातृभूमि से भी आपको लाभ मिलेगा। आप जहाँ से जुड़े हैं, आपकी जो मातृभूमि है, वहाँ से धन लाभ या किसी प्रकार के संपत्ति का लाभ आपको मिल सकता है। परिवार से सुख की प्राप्ति होगी। ये परिवार में खुशियों का माहौल बने मतलब बना रहेगा। भौतिक सुख सुविधाएँ भी आपको प्राप्त होंगी, जिससे कि आपका स्टैंडर्ड लाइफ का स्टैंडर्ड बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। आपके घर में धार्मिक आयोजन, विवाह इत्यादि संपन्न हो सकता है। जन्म संस्कार इत्यादि संपन्न हो सकता है। आपका डूबा हुआ पैसा मिल सकता है इस गोचर काल में। गुप्त धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। गुप्त धन की प्राप्ति आपको हो सकती है, क्योंकि गुरु की दृष्टि अष्टम भाव पर भी पड़ रही है। शेयर मार्केट से आपको लाभ होगा और करियर में स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। और जो लोग बेरोजगार थे उनको रोजगार की प्राप्ति देखने को मिलेगी, रोजगार प्राप्त हो सकता है। बॉस का अच्छा खासा सहयोग मिलेगा, सीनियर का अच्छा खासा सहयोग मिलेगा। विदेशी व्यापार में अगर आपने विदेश में अपना व्यापार अगर खोल रखा है तो विदेशी व्यापार में आपको लाभ मिलेगा। विदेश संबंधित अधूरे काम आपके पूरे होंगे।
और विदेश में भूमि भवन खरीदने का आपको अवसर मिलेगा, लाभ मिलेगा, इतना तो मैं बोल सकता हूँ। और घर में, घर खरीदने का सपना, जो आप अपना घर खरीदना चाहते हैं, घर खरीदने का सपना भी आपका पूरा होगा। नौकरी व्यापार के अच्छे आसार दिखाई दे रहे हैं, आपको नौकरी भी मिल सकती है और आपका नया व्यापार भी शुरू हो सकता है। तो ये सारे फायदे आपको देखने को मिलेंगे। तो मित्रों, ये रहा गुरु के नक्षत्र परिवर्तन का लाभ, जो कि आपका अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बात मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, अभी भी देवगुरु बृहस्पति पर शनि की तीसरी दृष्टि है, तो आपको क्या करना है, शनि और गुरु दोनों का उपाय करते हुए चलना है, जिससे कि शनि की दृष्टि का प्रकोप भी आपको न न सहना पड़े और देवगुरु बृहस्पति स्वतंत्र होकर के आपको अपना फल देने दे सकें। तो आपको क्या करना है, शनि की दृष्टि के लिए, शनि की दृष्टि के लिए आपको प्रत्येक शनिवार शिवलिंग पर काला तिल चढ़ाना है, ठीक है। प्रत्येक शनिवार शिवलिंग पर काला तिल चढ़ाना है अप्रैल तक, ठीक है, क्योंकि 30 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति अपना स्थान परिवर्तन कर लेंगे और वो वृषभ वृषभ वो वृषभ राशि में चले जाएंगे, तो और ज़्यादा अच्छी स्थिति में हो जाएंगे, पावरफुल स्थिति में हो जाएंगे। और अब शनि का उपाय तो हो गया, अब गुरु का उपाय मतलब आपको मतलब क्या करना है कि आपको नारायण कवच का पाठ करना है। नारायण कवच का प्रतिदिन तीन बार पाठ कीजिए, देवगुरु बृहस्पति आपकी अच्छी स्थिति में रहेंगे और आपको देवगुरु बृहस्पति का प्रकोप झेलना नहीं पड़ेगा। तो मित्रों, ये रहा मेरी वीडियो। आप सब सुखी रहें, आबाद रहें, आनंदित रहें, मेरी शुभकामना है। और आपके आशीर्वाद से मैं भी ठीक हूँ काफ़ी हद तक, ठीक है। तो मित्रों मित्रों मैं चलता हूँ। जाते जाते एक बार फिर से, यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो अपनी मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूँगा। तो चलता हूँ मित्रों, जय शिव शंकर।